तो गाइस जैसा हम लोग जानते हैं कि जब भी कोई कंपोनेंट सीरीज़ में प्लेस किया जाता है तो जो बैटरी से चार्ज चलता है वो सारे एलिमेंट्स हैं जो सर्किट सीरीज़ में, अ, एलिमेंट्स प्लेस्ड हैं वो सबके थ्रू उतना ही चार्ज होके जाता है, ठीक है। That means rate of flow of charge सारे कंपोनेंट जो सीरीज़ एलिमेंट्स हैं सबके साथ सेम होता है, या यूँ कहें कि जो करंट चलता है बैटरी से वो करंट दोनों ही रजिस्टर्स में क्या होगा, सेम होगा। लेकिन अगर हम लोग बात करें पोटेंशियल डिफरेंस की, अगर हम लोग यहाँ मान लेते हैं कि यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस से we one है और यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस हम लोग we to मान लेते हैं, तो अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ अगर करंट आप यहाँ से आई एज्यूम करते हो तो we one equals to क्या हो जाएगा, I into two, Ohm's law I into R हो गया है ना, और we two equals to क्या हो जाएगा, that is <clears throat> V two equals to same current I into different resistance R हो जाएगा। तो साफ साफ गाइस दिख रहा है कि V one V two same तो नहीं है, लेकिन जो करंट टू ओम में और फोर ओम में जा रहा है वो क्या है, सही। तो अगर हम ऑप्शन बी को इन्वेस्टिगेट करते हैं तो बी ऑप्शन में कह रखा है कि same current flowing through them, है ना, when connected in series, बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है। अगर हम लोग बात, अ, सी की करते हैं तो same potential difference across them when connected in series, तो पोटेंशियल डिफरेंस गाइस साफ साफ दिख रहा है कि V one V two same नहीं है, V one not equals to V two है। इसका मतलब कि ये ऑप्शन जो सी है वो गलत हो गया। अब अगर हम मान लीजिए कि दोनों ऑप्शन जो ए और डी है उनको भी इन्वेस्टिगेट कर ही लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लोग कहते हैं कि अगर कोई करंट I चलता है तो वो करंट जाहिर सी बात है कि जो भी करंट यहाँ से चलेगा वो करंट इस जंक्शन पे डिवाइड होगा, कुछ चार्ज इस रास्ते चला जाएगा और कुछ रा-, चार्ज इस रास्ते चला जाएगा, और दोनों ही चार्ज इधर कितना जाएगा इधर कितना जाएगा डिपेंड करेगा रेजिस्टेंस पे। दोनों रेजिस्टेंस अगर आइडेंटिकल होंगे तो जो चार्ज का डिवीजन होगा तभी आइडेंटिकल होगा, लेकिन यहाँ दोनों रेजिस्टेंस आइडेंटिकल नहीं है। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होने वाले हैं कि चार्ज का जो अमाउंट है वो अलग-अलग होगा। गाइस ये तो कंफर्म हो गया कि करंट दोनों में जो सपोज ये I one I to है, ये current I one I two same नहीं होने वाले हैं, ठीक है। These currents are different currents. Now अगर हम लोग मान लीजिए मेजर करना चाहें, सपोज मान लीजिए कि यहाँ पे हमने क्या कर दिया कि ये ट्वेल्व वोल्ट की, अ, जो सोर्स है ट्वेल्व वोल्ट का कर लिया, तो गाइस आप ये सोच सकते हो कि जी ये टू ओम है अकेले इस सोर्स से कनेक्टेड है ना, ये रहे या ना रहे उससे कोई मतलब, फोर ओम रहे या ना रहे उससे कोई मतलब नहीं है। पैरेलल का मतलब होता है these are the independent, और ये ट्वेल्व वोल्ट के सोर्स से अटैच्ड है। इसका मतलब अगर ओम्स लॉ हम लोग इम्पोज करते हैं या लगाते हैं तो यहाँ से I one equals to वी मतलब ट्वेल्व अपॉन आर मतलब टू ओम हो जाएगा, that is six ampere. तो guys I one six ampere हो गया। अगर आई टू की वैल्यू हम लोग फाइंड आउट करें तो we by are, we कितना हो गया, वही सेम सोर्स है, अपॉन are बदल गया, तो ये तीन एम्पियर आ जाएगा। तो गाइस साफ साफ दिख रहा है कि जो करंट दोनों रजिस्टर्स के थ्रू है वो अलग है। और ये भी ऑब्जर्व कर सकते हो कि जो छोटा करंट है, है ना, अरे सॉरी रजिस्टेंस है, स्मॉलर रजिस्टेंस के थ्रू ज़्यादा current, current always follow minimum resistance path, है ना। तो ज़्यादा अगर रजिस्टेंस मिनिमम हुआ तो वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा करंट जाएगा, ये आप याद रख सकते हो। और गाइस पोटेंशियल डिफरेंस क्या, मतलब सी जो ए ऑप्शन है वो तो गलत हो गया। अब रही बात आपके कौन से डी ऑप्शन की, तो डी ऑप्शन में करा है different potential difference across them connected in the parallel, गलत बात है, है ना। सेम पोटेंशियल डिफरेंस होगा अगर डिवाइसेस पैरेलल कनेक्टेड हैं तो, इसका मतलब ये भी ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। Thank you guys.